हेलो एवरीवन, सभी का स्वागत है हमारे चैनल AD'S GK MANTRA पर। तो आज का हमारा सेशन क्या होगा? आज का हमारा सेशन होगा जो RRB NTPC CBT 2 and group D का, ठीक है, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये पार्ट थ्री है, ठीक है। तो पार्ट वन एंड टू ऑलरेडी दिया हुआ है, अगर नहीं देखा तो ज़रूर पार्ट वन एंड थ्री देख के ये पार्ट थ्री देखिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। Previous year questions always follow होता है एग्जाम में एंड एनटीपीसी में एंड group D में इतने सारे सेट्स होते तो ज़रूर ये क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं यहाँ पर क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, जितने के भी क्वेश्चन लिए तो ये पार्ट थ्री है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। तो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है? तो फर्स्ट क्वेश्चन है who is known as the father of modern Indian Renaissance. तो किसको बोला जाता है, ठीक है। तो कौन होगा इसका आंसर? इसका आंसर होगा राजा राम मोहन रॉय को बोला जाता है father of modern Indian Renaissance, ठीक है। चलिए next question, question number two. According to the constitution which of the following article provides the protection of life and personal liberty, ठीक है। जो protection of life and personal liberty ये कौन से आर्टिकल में बोला गया, ठीक है, हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में। तो आर्टिकल कौन सा होगा आंसर? आंसर होगा ऑप्शन बी आर्टिकल 21, ठीक है। सभी जो आर्टिकल है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। 21 कौन से किस में पढ़ते हैं? ये फंडामेंटल राइट्स के अंदर पढ़ते हैं, ठीक है। फंडामेंटल कितने से कितने तक है? ये 12 से 35 तक है, ठीक है। चलिए next question, question number three, which day is observe as the constitution day in India? कौन से डे को कॉन्स्टिट्यूशन डे माना जाता है? तो कौन सा डे होगा? इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ नवंबर 1949, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन जो हुआ था ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ नवंबर 1949 में ये तैयार हुआ था एंड जो इन्फोर्स हुआ था वो जनवरी ट्वेंटी सिक्स नाइनटीन फिफ्टी में हुआ था, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा? Twenty six of November. Next question, question number four, which planet is known as the evening star और मॉर्निंग स्टार, ठीक है। इवनिंग स्टार और मॉर्निंग स्टार बोला जाता है कौन से ऐसे प्लैनेट को? तो क्या होगा आंसर इसका? आंसर होगा वेनस और ऐसे बोलते हैं इसको शुक्र, ठीक है, शुक्र ग्रह, बहुत ही खूबसूरत ग्रह ये, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है? Who is known as the frontier Gandhi? तो फ्रंटियर गांधी बोला जाता है किसको? फ्रंटियर गांधी बोला जाता है खान अब्दुल गफर खान को, ठीक है। आंसर क्या होगा? खान अब्दुल गफर खान। ये क्वेश्चन भी बहुत बार एग्जाम में पूछे गए, ठीक है। एनटीपीसी का तो ये फेवरेट क्वेश्चन है, ठीक है।
चलिए next, next question, question number 6 क्या है? In which year the Charles Wilkinson जो English version of Bhagavad Gita was publish. तो कौन से, कौन से ईयर में चार्ल्स विल्किंसन का जो English version of Bhagavad Gita जो पब्लिश हुआ था, तो कौन से ईयर में होगा? इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा 1785 में हुआ था, ठीक है, 1785 इसका आंसर है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 7 क्या है? What is the orbital period of Halley's comet, ठीक है, जो हैलिल धूमकेतु होता है, ठीक है, इसका ऑर्बिटल पीरियड क्या होता है? That means हम कितने साल के बाद हम देखते हैं इसको, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा 75 ईयर्स, ठीक है, 75 से नॉर्मली 76 ईयर्स होता है, ठीक है, ऐसे होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 8, who was the first woman to travel in space, ठीक है, तो स्पेस में जो पहले महिला गए थे तो कौन गए थे? तो क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर होगा ऑप्शन बी वैलेंटीना तेरेस्कोवा, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, ये क्वेश्चन आज भी पूछा जाता है। Next question, question number 9, who had worked as an officiating और एक्टिंग प्राइम मिनिस्टर ऑफ, ठीक है, ये ऑफ होगा, of India for 2 times, ठीक है, तो ऐसे एक्टिंग ऑफ प्राइम मिनिस्टर बने थे, ठीक है, जो किसी प्राइम मिनिस्टर के बदले जो एक्टिंग प्राइम मिनिस्टर होते हैं, ठीक है, ऐसे 2 टाइम किए थे, तो कौन होगा? इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा गुलजारी लाल नंदा। ये बहुत बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है, not only in NTPC और ग्रुप डी, अदर्स एग्जाम में भी ये क्वेश्चन बहुत बार पूछे गए, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Question number 10, who was the leader of Bardoli Satyagraha in 1928, ठीक है, तो 1928 में जो बारदोली सत्याग्रह हुआ था तो इसमें लीडर कौन थे? तो लीडर थे, आंसर क्या होगा? सरदार वल्लभ भाई पटेल, ठीक है, सरदार वल्लभ भाई पटेल थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन नंबर 11, तो क्या होगा? Which Indian freedom fighter has flagged the Saptari flag in the Stuttgart in the Germany 1907, ठीक है, तो 1907 में फ्लैग किए थे हमारे जो फ्रीडम फाइटर, तो कौन थे हमारे इंडियन फ्रीडम फाइटर? तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा मैडम कामा और मैडम वीका भी, वीका जी कामा बोलते हैं, ठीक है, तो इसका आंसर क्या होगा? मैडम कामा, ठीक है। नेक्स्ट, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या है? राजाजी नेशनल पार्क, ठीक है, तो ये सिचुएटेड है कौन से स्टेट में हमारे इंडिया के? हमारे इंडिया के कौन से स्टेट में राजाजी नेशनल पार्क सिचुएटेड है? तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा उत्तराखंड, ठीक है। तो उत्तराखंड में राजाजी नेशनल पार्क है, ठीक है। तो नेशनल पार्क से क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है एंड ये क्वेश्चन पूछे गए हैं। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is the official language of Goa. Goa के ऑफिशियल लैंग्वेज क्या है? एनटीपीसी और रेलवे में बहुत, ठीक है, जितने भी एग्जाम होते हैं रेलवे के, तो railway exam में ये लैंग्वेज पूछे जाते हैं, ठीक है, ये जरूर याद रखिएगा, ये लैंग्वेज का क्वेश्चन जरूर रेलवे पूछेगा, ठीक है। तो क्या है, तो ऑफिशियल लैंग्वेज क्या है गोवा का? गोवा का ऑफिशियल लैंग्वेज है कोंकणी लैंग्वेज, ठीक है। ऐसे जितने भी स्टेट और यूनाइटेड टेरिटरीज का लैंग्वेज है तो आप लोगों का जानना ज़रूरी है, ठीक है। इसके भी हम एक सेपरेट वीडियो डाल देंगे। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या है? Who among the following is considered at the father of father of Indian civil service, ठीक है, इंडियन सिविल सर्विस का फादर बोला जाता है किसको? तो कौन होगा इसका आंसर? इसका आंसर होगा लॉर्ड कॉर्नवालिस को बोला जाता है, ठीक है, Lord Cornwallis. Next question, question number fifteen, Thomas Cup, ठीक है, ये एसोसिएटेड विथ विच गेम और स्पोर्ट्स? तो कौन से गेम और स्पोर्ट्स से रिलेटेड है ये थॉमस कप? तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा बैडमिंटन, ठीक है, बैडमिंटन से रिलेटेड है ये थॉमस कप, ठीक है। चलिए next question number sixteen, which part of human brain is the center of intelligence, intelligent memory and emotion, ठीक है। तो कौन से ऐसे ह्यूमन ब्रेन का पार्ट है जो सेंटर है इंटेलिजेंस एंड इमोशन का? तो क्या होगा ये? इसका आंसर होगा सेरेब्रम, ठीक है, सेरेब्रम होगा इसका आंसर। चलिए नेक्स्ट, तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Which process is being used in the dairy separation of cream from milk, ठीक है, ऐसे कौन से प्रोसेस है जिस यूज करके जो डेयरी सेपरेशन होता है क्रीम, ठीक है, dairy from separating cream from milk, ठीक है, तो मिल्क से जो क्रीम सेपरेट होता है तो कौन से प्रोसेस से ये होता है? तो इसका प्रोसेस का नाम क्या है? ये प्रोसेस बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये सेंट्रीफ्यूगेशन से होता है, ठीक है। ये आंसर क्या होगा इसका? सेंट्रीफ्यूगेशन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18 क्या है? The environment environment protection act of India was enacted in which year? कौन से ईयर में एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट इनैक्ट हुआ था हमारे इंडिया में? तो आंसर क्या होगा इसका? आंसर होगा 1986 में हुआ था, ठीक है। तो आंसर होगा 1986, ठीक है। चलिए ये क्वेश्चन ऐसे जो जो एक्ट बने थे, ठीक है, कौन से साल में बने थे ये ज़रूर याद रखिएगा, ठीक है। तो ये 1986 आंसर होगा एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट, बहुत इंपॉर्टेंट। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, in which Indian state is the Nanda Devi peak located? तो नंदा देवी पीक कौन से, तो कहाँ पे है नंदा देवी पीक? तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा उत्तराखंड, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा? उत्तराखंड। नंदा देवी बहुत ही बार एग्जाम में पूछे गए, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Next question, question number 20, which of the following layers of the atmosphere that makes the radio communication possible? तो क्या ऐसे कौन से लेयर के माध्यम से ये होता है, ठीक है। तो कौन होगा? तो ये आयनोस्फीयर के वजह से होता है, ठीक है। तो ऐसे कौन से लेयर के माध्यम से तो रेडियो कम्युनिकेशन अच्छे से होता है, तो ये आयनोस्फीयर के वजह से होता है, ठीक है। चलिए इंपॉर्टेंट नहीं। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या है, question number 21, Who was the Governor General of India during the Sepoy Mutiny of Indian Freedom Struggle? Sepoy Mutiny कब हुआ था ये, ठीक है, जो 1857 में जो सिपोई म्यूटिनी हुए थे, ठीक है। तो स्टार्टिंग थे महाविद्रोह के। तो क्या होगा ये सिपोई म्यूटिनी टाइम में जो गवर्नर जनरल थे तो कौन थे? आंसर क्या होगा? आंसर होगा लॉर्ड कैनिंग थे, ठीक है। क्योंकि जो पहले गवर्नर जनरल बने थे जो 1856 से 1862 तक थे, तो इसीलिए 1857 में गवर्नर जनरल थे Lord Canning. Next question, question number 22, in which year did Mahatma Gandhi return to India from South Africa? तो साउथ अफ्रीका से जब इंडिया आए थे महात्मा गांधी तो कौन से ईयर में आए थे? तो कौन से ईयर में आए थे? आंसर क्या होगा? आंसर होगा ये 1915 में आए थे। कहाँ पे पहले बार आए थे? मुंबई में आए थे, ठीक है, पहले। तो इसका आंसर क्या होगा? मुंबई। आंसर होगा 1815 मुंबई में आए थे। Next question, question number 23, which is used to restore the color of old oil painting? तो ठीक है, तो किसके वजह से ये ओल्ड ऑयल पेंटिंग का कलर रिस्टोर होता है? तो कैसे, किसको यूज किया जाता है? यहाँ पे यूज किया जाता है हाइड्रोजन पेरोक्साइड को, ठीक है। इसका फॉर्म क्या है? H two तो क्या होगा? Hydrogen peroxide and H two O two, ठीक है, एच टू ओ टू बोला जाता है इसका फॉर्म है, ठीक है, केमिकल फॉर्मूला। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 24 क्या है? क्वेश्चन नंबर 24 है, which of the following rivers originates from Amarkantak hill in Madhya Pradesh, ठीक है, अमरकंटक हिल से उत्पन्न होता है ऐसे कौन से रिवर, ठीक है, जो मध्य प्रदेश का पार्ट है, तो इसका आंसर क्या होगा? नर्मदा उत्पन्न होता है, ठीक है, नर्मदा नदी, ठीक है, अमरकंटक से उत्पन्न होता है। Next question, question number 25, Kuchipudi is a dance drama associated with which state of India? कौन से स्टेट से, ठीक है, कौन से स्टेट से एसोसिएटेड है हमारे जो कुचिपुड़ी डांस फॉर्म है, जो डांस ड्रामा है, तो इसका आंसर होगा, बहुत ही फेवरेट एंड बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, ये एनटीपीसी का फेवरेट क्वेश्चन है। तो आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा आंध्र प्रदेश, ठीक है। Not only this, all other जो भी फोक डांसेस है सभी एग्जाम में पूछे जाते हैं, पर ये कुचिपुड़ी डांस बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये आंध्र प्रदेश का पार्ट है, ठीक है, तो आंध्र प्रदेश से एसोसिएटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 26 क्या है? Who is generally considered to be the father of Indian Renaissance? किसको बोला जाता है फादर ऑफ इंडियन रेनेसेंस? तो कौन होगा आंसर? आंसर होगा राजा राममोहन रॉय को बोला जाता है, ठीक है, Raja Rammohan Roy father of Indian Renaissance. चलिए next question, question number 27, which of the following articles of the Indian Constitution that deals with the fundamental duties? ठीक है, तो फंडामेंटल ड्यूटीज है जो रिलेट करता है, तो ऐसे कौन से कॉन्स्टिट्यूशन में कौन सा आर्टिकल है? तो क्या होगा आंसर? होगा आर्टिकल 51A, ठीक है, एंड अगर पार्ट बोलेगा तो क्या होगा? पार्ट 4A होगा, ठीक है, ये भी पूछा जाता है, ठीक है, तो फंडामेंटल ड्यूटीज का ये दो ही इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है ये क्वेश्चन। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 28, which disease is caused by the deficiency of vitamin D? ठीक है, ऐसे कौन से कौन से डिजीज होता है डेफिशिएंसी की वजह से, विटामिन डी के डेफिशिएंसी की वजह से जो डिजीज होता है, तो कौन सा डिजीज होगा यहाँ पर? तो आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा रिकेट, ठीक है, रिकेट होता है विटामिन डी के डेफिशिएंसी के वजह से। Next next question, question number 29 क्या है? Permanent revenue settlement of Bengal was introduced by whom? किसने परमानेंट सेटलमेंट को इंट्रोड्यूस किया था हमारे बंगाल में? तो कौन होगा इसका आंसर? क्या होगा इसका आंसर? होगा लॉर्ड कॉर्नवालिस, ठीक है। लॉर्ड कॉर्नवालिस को बोला जाता है परमानेंट सेटलमेंट जो किए थे, ठीक है। तो permanent revenue settlement of Bengal किए थे लॉर्ड कॉर्नवालिस, ठीक है। ये बहुत एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। एनटीपीसी में तो पूछे जाते ही जाते हैं, ठीक है। ग्रुप डी में का फेवरेट है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है Who among the following was written the famous poem Sarfaroshi की तमन्ना, ठीक है। तो सरफरोशी की तमन्ना ये जो फेमस पोएम है तो इसको किसने किसने लिखा है, ठीक है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यानी ये question NTPC group D and NTPC group D दो ही दो ही जगह पे क्वेश्चन पूछे गए, ठीक है, प्रीवियस ईयर का ये। तो कौन होगा इसका आंसर? इसका आंसर होगा सरफरोशी की तमन्ना, आंसर होगा बिस्मिल अजीमाबादी, ठीक है। आंसर होगा बिस्मिल अजीमाबादी ने इसको लिखा है, ठीक है। तो यहाँ पर जो थर्टी जो पार्ट थ्री है, ठीक है, ये एनटीपीसी का जो ग्रुप डी का जो part three previous year question है, तो थर्टी क्वेश्चन दिया यहाँ पर, इंपॉर्टेंट है ये, ज़रूर ये क्वेश्चन को ज़रूर देखिएगा, ठीक है, आपके लिए हेल्पफुल होगा। जो एग्जाम आने वाला है होगा शायद कुछ दिन बाद ही होगा, ठीक है। तो चलिए, तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। अगर अच्छा लगे तो एक लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना, चैनल में नया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। एंड वो बेल आइकन को दबा के रखना, क्योंकि जब भी हम वीडियो डालें आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं, टाटा।